दोस्तों मैं सिमाब खान एसके एंटर्टेन्मेंट चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज दोस्तों हम कॉमन ट्रीगर्स फोर माईग्रेन यानि आधा सीसी के आम कार्णों के ऊपर बात करेंगे आदे सर में होने वाली तकलीफ के मुख्य क्या कारण देखने को मिलते हैं उनके बारे में आज हम चर्चा करेंगे सबसे मुख्य कारण है emotional stress यानि भावात्मक तनाव तो वो इंसान जो emotional stress लेते हैं अपने आपको सचेद करें बचाव करें emotions में ना बहें emotions से बचेंगे तो भावात्मक stress से बचेंगे भावात्मक तनाव से बचेंगे और भावात्मक तनाव से बचेंगे तो migraine उनसे दूर रहेगा यानि आदे सर में दर्द नहीं होगा दूसरा मुख्य कारण है food related migraine यानि वो लोग जो बासी खाने के आदी हैं वो लोग जो चॉकलेट खाने के आदी हैं वो सचेत हो जाएं इस तरह की चीजों का सेवन ना करें रिसर्च में पाया गया है कि आधा CC यानि आधे सर में होने वाले दर्द की बचा food related यानि खाने सम्मंदित पदार्थ भी होते हैं तीसरा पॉइंट है weather changes मौसम में हो रहे बदलाओ की बचा से भी migraine देखने को मिलते हैं तो बदलते मौसम में साफधानी बढ़ते चौथा point है certain medications वो इंसान जो विसिस्तरकार की दवाएं बहुत लंबे समय से doctor consultation से अलग होके खाते आ रहे हैं मेरी उनके लिए सला है कि वो अपने doctor से advice के तहत ही अपनी दवा को लंबे समय तक चलाएं ताकि इस तरह के complication से इस तरह के side effects से इस तरह की तकलीफ जो उनको आने वाले वक्त में उनके सर में घर कर जाएं तो बहतर है कि इससे बचना चाहिए एक very important point है दोस्तो मौसम में बदलाव changes in weather जब मौसम में बदलाव होता है तब हमें आम तोर पर देखने को मिलता है कि हमारे आधे सर में तकलीफ होने शिरू हो जाती है तो last point है दोस्तो लेक और excessive sleep यानि अत्यदिक सोना या कम सोना ये भी कारण बन जाता है आधे सर में धर्द होने का I hope मैं उम्मीद करता हूं कि आप मेरे इन कारणों पर ध्यान देंगे और अपने आपको आने वाली आधा शिची तकलीफ लेक और आधा शिची की तकलीफ याणी migraine इंसान को परिशान करना शुरू कर劣 कर देता है तो इन इन चीजों से अपने आपको बचाओ कीजिएगा आप इन चीजों से बचाओ करेंगे तो आधाचिशी की तकलीफ आपसे दूर रहेगी हमें दीजिए इजाज़त मैं सिमाब खान आधाब